आज का पहला क्वेश्चन इजी लेवल का क्वेश्चन है, मैं लिख देता हूं इजी लेवल। इजी लेवल का क्वेश्चन है। देखो बच्चों, क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन आपसे कह रहा है you should the opportunity when it comes. अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको दो सेंटेंस दिखाई देंगे। पहला सेंटेंस है you should the opportunity, जो दूसरा क्वेश्चन दो, दूसरा जो सेंटेंस है वो ये है, यानी ये दो सेंटेंस की फॉर्मेशन से मिलकर बनाया गया है। व्हेन की हेल्प से, एक कंजक्शन की हेल्प से इसको क्या किया गया है, ऐड किया गया है। व्हेन एक कंजक्शन है, यहाँ पर when conjunction का काम कर रहा है। बच्चों इट क्या होता है? It comes क्या आता है? It comes, ये इट किसके लिए यूज किया है बच्चे? इट जो यूज हुआ है वो यूज हुआ है हमारा अपॉर्चुनिटी नाम की नाउन के लिए। आप जानते हैं अपॉर्चुनिटी क्या है? अपॉर्चुनिटी एक नाउन है। कैसा नाउन है भाई? सिंगुलर नाउन है। और कैसा नाउन है? नॉन लिविंग है। और आप जानते हैं कोई भी ऐसी सिंगुलर नाउन जो नॉन लिविंग है, हम इसके लिए किस प्रोनाउन का यूज करते हैं? इट का यूज करते हैं। इसका मतलब बच्चों क्या हुआ, when it comes, जब यानी वो अपॉर्चुनिटी जब आती है या मिलती है, you should the opportunity, तो तुम्हें शुड यानी करना चाहिए। शुड क्या है? एक मॉडल है। शुड क्या है? एक मॉडल है। और ये जो शुड मॉडल है ये आपको क्या एक एडवाइस करता है। क्या करता है बच्चे? एडवाइस करता है कि आपको ऐसा काम करना चाहिए। जैसे इस लॉकडाउन के पीरियड में हमें क्या करना चाहिए? पढ़ाई करनी चाहिए, मेहनत करनी चाहिए। ये क्या हो गया? एक जनरल एडवाइस हो गई। ठीक है, हमने क्वेश्चन को समझ लिया है। ये जो क्वेश्चन खालिस्तान का है यानी फिलिंग द ब्लैंक्स का क्वेश्चन है, और हमें ये एक चीज बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रही है कि ये सारे वर्ड्स अलग-अलग हैं, यानी कहीं ना कहीं ये वोकैब से बनाया गया सवाल है। ठीक है, हम वोकैब डिस्कस कर लेते हैं। सीज, बच्चे सीज का मीन्स क्या होता है? तो सीज का मीन्स होता है सीज, सीज का मीन्स होता है to stop something, to stop something. Hindi में क्या कहेंगे? किसी काम को रोकना, किसी काम को क्या कर देना? रोक देना।
बच्चों ये क्या लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है सीज। इस सीज का मतलब क्या हुआ? इस सीज का मतलब हुआ किसी चीज को क्या करना, पकड़ लेना या जब्त कर लेना। आप जानते हैं ये सेंस समझ से बना और साइज ये मेजरमेंट यानी नापना वगैरह, ये मेजरमेंट। बच्चों अब मुझे लगता है इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ रहा नहीं समझने के लायक। आपको पता है कि you should the opportunity when it's comes, कहते हैं कि जब भी मौका मिले उसको पकड़ लेना चाहिए, जब भी मौका मिले उसको पकड़ लेना चाहिए। तो आप देखेंगे ध्यान से, you should the opportunity, तो मैं अपॉर्चुनिटी को क्या करना चाहिए? क्या अपॉर्चुनिटी को नापना चाहिए? क्या अपॉर्चुनिटी को समझना चाहिए? क्या अपॉर्चुनिटी को रोक देना चाहिए? नहीं, अपॉर्चुनिटी को क्या करना चाहिए? पकड़ लेना चाहिए। यानी जब मौका मिले तब ही मौके को पकड़ लो। यानी ऑप्शन क्या कौन सा आएगा? बी। क्या होगा? You should seize the opportunity when it's comes. अच्छा, एक बेसिक इंफॉर्मेशन और देखिए जरा, एक बेसिक इंफॉर्मेशन और देखिए, आप इन दोनों वर्ड्स को ध्यान से देखिए जरा। सीज, सीज, कहीं ना कहीं आपको दिखाई देगा इन दोनों ही वर्ड्स की जो साउंड है वो एक जैसी है। इसका मतलब क्या हुआ? ऐसे शब्द जिनकी साउंड एक जैसी होती है उन शब्दों को हम क्या कहते हैं? क्या कहते हैं बच्चों? होमोफोन्स। उन शब्दों को हम क्या कहते हैं? होमोफोन कहते हैं। यानी होमोफोन ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनकी साउंड यानी आवाज कैसी होती है? सेम। जबकि मीनिंग, ये देखो मीनिंग अलग-अलग है, अर्थ अलग-अलग है, लेकिन इनको प्रोनाउंस करो, इनका प्रोनाउंसिएशन, इनका उच्चारण आप देखिए, सीज, सीज। तो बच्चों ये इंफॉर्मेशन एक्स्ट्रा हो गई, ये वन वर्ड में पूछा जाता है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। बच्चों डिटेल एक्सप्लेनेशन को देखने से पहले आप क्वेश्चन जब आपकी स्क्रीन पर आता है, आप वो वीडियो को पॉज किया करें और पॉज करने के बाद खुद से ही पहले सोचा करें कि आंसर क्या होना चाहिए, उसके बाद फिर आप वीडियो को आगे देखें। इस तरीके से हमारा जो कॉन्फिडेंस है वो बिल्डअप होगा। अब आते हैं अगले सवाल।
देखिए बच्चों, अगला जो सवाल है ना वो कोई कठिन सवाल नहीं है, कोई मॉडरेट लेवल का भी नहीं है, इजी सवाल है, बस हल्का सा क्या है, लॉजिकल है, थोड़ा सा सवाल लॉजिकल है। देखते हैं क्या है। My father found the hotel on the other side of the road more attractive and decided to stay there. यानी मेरे फादर ने क्या देखा, एक होटल को देखा, वो होटल कहाँ था, एक होटल को देखा, वो होटल कहाँ था, रोड के दूसरी तरफ था, और वो होटल कैसा था, मोर अट्रैक्टिव था, and decided to stay there. यानी कहीं ना कहीं बात ऐसी रही होगी, ये बीच में रोड है, ये क्या है बच्चे, ये रोड है, ये मेरी रोड है, रोड के इस किनारे पे भी होटल बने हुए हैं, रोड के इस किनारे पे भी होटल बने हुए हैं। जो हमारे फादर है ना, उनकी लोकेशन ये रही होगी। सपोज करते हैं, मान लेते हैं उन्होंने एक होटल लिया जिसका चार्ज था टू हंड्रेड रुपीज पर डे का, लेकिन सेम फैसिलिटी वाला होटल उनको रोड के दूसरी तरफ दिखाई दिया जिसका चार्ज था वन हंड्रेड रुपीज पर डे। जब हमारे फादर ने देखा कि रोड के दूसरी तरफ तो एक सेम होटल है, सेम फैसिलिटी दे रहा है, वो एक हजार रुपए में दे रहा है, ये दो हजार रुपए में दे रहा है, तो बच्चों मोर अट्रैक्टिव कौन हुआ, मोर अट्रैक्टिव ये हुआ। तो हम क्या करेंगे, तो फादर ने फिर क्या डिसाइड किया कि वो इस होटल को छोड़ के इस होटल में जाना जाएंगे और वहां जाके ठहरेंगे। ये हुआ इस क्वेश्चन का मतलब। अब हम आते हैं थोड़ी सी english grammar पर। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो फादर क्या है, सब्जेक्ट है। फाउंड क्या हुआ बच्चे, वर्ब की सेकंड फॉर्म। फाउंड हुआ वर्ब की सेकंड फॉर्म। और ध्यान से देखेंगे एंड, एंड के बाद भी क्या हुआ, डिसाइडेड क्या लिखा है, वर्ब की सेकंड फॉर्म, यानी एक्शन कितने हुए, दो। एक ही सब्जेक्ट ने दो एक्शन किए। आप ध्यान से देखेंगे एंड एक ऐसा कंजक्शन होता है जो अपने दोनों तरफ क्या क्या लेता है, सेम पार्ट ऑफ स्पीच को लेता है। जो अपने दोनों तरफ क्या लेता है, सेम पार्ट ऑफ स्पीच को। यानी अगर ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है तो ये भी वर्ब की सेकंड फॉर्म है। अगर यहाँ we one होती तो हम यहाँ भी we one रख देते, अगर यहाँ वर्ब की थर्ड फॉर्म होती तो हम यहाँ भी वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज कर लेते। अब ध्यान से देखेंगे आप, यहां लिखा हुआ है फाउंड जो कि वर्ब की सेकंड फॉर्म है, और यहां लिखा हुआ है डिसाइडेड जो कि वर्ब की सेकंड फॉर्म है। इसका मतलब बच्चे ये हुआ कि टेंस की एरर नहीं है, टेंस बिल्कुल सही है। और अब ध्यान से देखेंगे तो टाइम भी मेंशन नहीं है, टाइम भी मेंशन नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि ये टाइम जब नहीं दिया तो हम टेंस तो सही मानेंगे और दोनों ही वर्ब ने सही रखी है। इसका मतलब कुछ और प्रॉब्लम है, देखते हैं।
बच्चे ध्यान से देखिए, फादर ने क्या किया, एक होटल को देखा दूसरी तरफ, कहा, रोड के, मोर अट्रैक्टिव, जो ज्यादा अट्रैक्टिव था। अट्रैक्टिव का मतलब क्या हुआ, वो हमें ज्यादा पसंद आ गया, उसके जो ऑफर्स थे ना वो अच्छे ज्यादा अच्छे थे। तो डिसाइडेड टू स्टे there, इसलिए हमने वहां पर ठहरने का क्या किया, डिसाइड किया। अब बच्चे देयर क्या होता है, देयर एडवर्ब ऑफ प्लेस होता है, एडवर्ब ऑफ प्लेस है। और यहाँ पे ये किसको बता रहा है, यहाँ पे ये देयर इस होटल के बारे में बात कर रहा है। बच्चों हिंट मैं आपको पहले ही दे चुका हूं, आप जानते हैं रोड है, अगर ये रोड है मेरी, रोड के कितने किनारे होते हैं, हम कहेंगे सर दो होते हैं, ये तो बहुत बेसिक सी बात है, एक किनारा ये है, एक किनारा ये। अच्छा चलो हम नदी की बात करते हैं, भैया नदी के कितने किनारे होते हैं रिवर के, हम कहेंगे सर दो होते हैं, एक ये और एक ये, दो किनारे होते हैं। सर आप ये बेसिक सी बात क्यों डिस्कस कर रहे हैं? बच्चों लॉजिक भी यही है। आप अगर ध्यान से देखोगे तो यहाँ क्या लिखा है, of the road, side of the road. Road की कितनी साइड होती है, रोड की साइड होती है दो। ये बात समझ में आ गई, रोड की दो साइडें होती हैं, लेकिन लॉजिक क्या है? तो बच्चों आप ध्यान से देखिए, देखिएगा logic. Other, another, the other और अदर्स। अगर आपने सिलेबस को अच्छे से पढ़ाया हुआ है, अगर आपने कॉन्सेप्ट को अच्छे से डील किया हुआ है, तो इन चार शब्दों का आप, आपका सामना हुआ ही होगा, कंफर्म हुआ होगा, डेफिनेट हुआ होगा। अदर, अनदर, द अदर और अदर्स। आप अगर ध्यान से देखेंगे, अदर एक ऐसा एडजेक्टिव है जिसके साथ नाउन के कैसी यूज करते हैं, प्लूरल। प्लूरल कैसी, जनरल। जनरल का मीन्स क्या हुआ बच्चे? जनरल का मीन्स ये हुआ कि ये कोई स्पेशल नहीं है, हम इनको नहीं जानते हैं। जैसे हमने लिखा अदर बॉयज, तो अदर बॉयज का मतलब हुआ ये वो लड़के हैं जो हम जानते नहीं है इनको कि कौन है, हमें इन लड़कों की कोई इंफॉर्मेशन है नहीं, हमने कहा अदर बॉयज। भाई अनदर क्या हुआ, तो आप ध्यान से देखोगे तो जो अनदर है, अनदर किससे मिलके बना, एन से मिलके बना। अगर एन से मिलके बना तो इसके साथ नाउन कैसी आएगी, सिंगुलर, क्योंकि ए और एन आर्टिकल होते हैं, सिंगुलर नाउन को फॉर्मेशन करते हैं। इसके साथ भी लिखने वाली जो नाउन है ये भी कैसी होगी, जनरल होगी। जनरल का मतलब सामान्य, सामान्य का मतलब इनके बारे में हमें कोई नॉलेज नहीं है, यानी हमने लिखा अनदर बॉय।
तो अनदर बॉय का मतलब हो गया एक और लड़का। ये लड़का कौन है, हमें इसके बारे में कोई नॉलेज नहीं है, कोई नॉलेज नहीं है। अब ध्यान से देखिए, ये जो तीसरा डिटर्मिनर है वो किसकी हेल्प से बना है, आर्टिकल द। और आप जानते हैं ये बहुत बेसिक है, जो आर्टिकल द होता है, जो आर्टिकल द होता है वो सिंगुलर नाउन के साथ भी लिखा जा सकता है और वो प्लूरल नाउन के साथ भी लिखा जा सकता है बच्चों। अगर मैंने लिख दिया द बॉय, ये भी सही है, और अगर मैंने लिख दिया द बॉयज तो ये भी सही है। दोनों में क्या डिफरेंस है, इनके मीनिंग में डिफरेंस है। ये वो लड़का है जिसके बारे में हमें कंप्लीट नॉलेज है, ये वो लड़के हैं जिनके बारे में हमें कंप्लीट नॉलेज है। यानी कहीं भी, कहीं ना कहीं दा जब आ जाता है तो हम बात कैसी करने लगते हैं, डेफिनेट बात करने लगते हैं। कैसी बच्चों, डेफिनेट, यानी हमें उनके बारे में कंप्लीट नॉलेज होती है। बच्चों कहीं ना कहीं हम आंसर पे पहुंच गए, कहीं ना कहीं आंसर पे हम पहुंच गए। मैं आपको पहले हिंट कर रहा था कि बच्चे रोड की कितनी साइड होती है, रोड की कितनी साइड होती है, तो आपका जवाब था कि सर रोड की तो दो साइड होती है। अगर बच्चों रोड की दो साइड होती हैं, अगर हमारे फादर यहां खड़े हुए हैं और जो दूसरा होटल था ये दो हजार रुपए पर डे वाला होटल था और ये एक हजार रुपए पर डे वाला होटल है, तो बच्चों अगर फादर यहां खड़े हैं तो जो दूसरा होटल है वो रोड के कहां है, दूसरी, दूसरी साइड है। और बच्चों रोड की कितनी साइड होती हैं, जवाब आएगा दो ही साइड होती हैं सर। नदी की कितनी साइड होती हैं, जवाब आएगा सर दो ही तो साइड होती हैं। जब फादर यहां खड़े हैं तो क्या ये डेफिनेट नहीं है कि ये दूसरी साइड पर है होटल? जरा ध्यान से देखिए, other side of the road, road के दूसरी साइड है। क्या ये दूसरी साइड, क्या ये दूसरी साइड फिक्स नहीं है? हाँ सर फिक्स है। अगर फिक्स है तो किसका यूज होगा सर? फिक्स है तो किसका यूज होगा? क्या अदर का या द अदर का? सर अदर नहीं, किसका यूज करेंगे? द अदर का यूज करेंगे। इसका मतलब हो गया हमें यहां अदर ना लिखते हुए बच्चे क्या लिखना था, द अदर. यानी आंसर क्या हो जाएगा? आंसर बहुत छोटा सा था, अदर की जगह हमें लिखना था द अदर.
आई होप ये दोनों क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे और मैं आशा करता हूं नए नए दो क्वेश्चंस के साथ यानी Questions Of The Day की सीरीज में हम आपसे मिलते रहेंगे। और डिटेल्स लेक्चर के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल है English with Neetesh sir, आप सर्च कीजिएगा आपको मिल जाएगा। वहां हम ऑलरेडी एक लेक्चर अपलोड कर चुके हैं, आप चाहें तो वहां से पूरा उस लेक्चर को आसानी से देख सकते हैं और नए नए सवालों को वहां से सीख सकते हैं। ठीक है बच्चों, आज के लिए थैंक यू।